दोस्तों, आपकी आईज छोटी हैं, आप उन्हें बड़ा दिखाने चाहते हैं, आपकी पलकें बड़ी हैं, आप उसे घना दिखाने चाहते हैं, आप आई लैशेस लगाते हैं तो आप उसे कब लगाइएगा, आप कौन सा आई लाइनर सॉरी मस्करा लगाएँ कि आपके मेकअप में चार चाँद लग जाए। तो आज के हमारे इस वीडियो में आपको इस सारे सवालों का जवाब मिलेगा, आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं आपकी दोस्त Razia हूँ, आज लेकर के आई हूँ मस्करा। तो दोस्तों, आज मस्करा में हम कुछ ऐसी बातें बताएँगे जो आपके लिए काफ़ी कारआमद होगी। जैसा कि आपने एक कहावत सुना होगा कि बिना बोले ही हमारी आँखें बहुत कुछ बोल देती हैं। तो जी हाँ दोस्तों, ये कहावत बिल्कुल सही है। हम मेकअप तो पूरा कर लेते हैं, अगर आई मेकअप नहीं किया तो हमारा अधूरा है। आई मेकअप ने आई मेकअप में आपने मस्कारा अगर सही से नहीं लगाया, सही तरीका भी आज इसमें बताएँगे हम, और साथ ही साथ आपने अगर आई मेकअप में मस्कारा का सही चुनाव नहीं किया तो भी आपका मेकअप अधूरा है। जब हमारा मेकअप अधूरा रह जाएगा तो सही से बात है, जाहिर सी बात है कि हमारा लुक भी अधूरा रह जाता है। तो आइए आज हम जानते हैं मस्कारा के बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों, हमारी आँखों में अगर मस्करा लगता है तो बहुत ही सुंदर लगता है, लेकिन हम मस्करा लगाएँ कब? तो मस्करा पहले आप अपना आई मेकअप करते हैं तो अपनी आँखों पर, पलकों पर पलकों पर आपको लगाना है प्राइमर, फाउंडेशन और आप अपनी पसंद के आई शेडो लगा लीजिए। उसके बाद तो अब बात आती है कि आपकी पलकें छोटी हैं तो उसे कैसे, आँखें छोटी हैं तो उसके लिए आपको एसेंशियल ऑयल वाला मस्करा लगाना होगा। यही है एसेंशियल ऑयल वाला मस्करा जो पहले देखिए आप इसका है और डब्बा पे लिखा हुआ था। आप जब भी बाज़ार में जाएँगे तो इस तरह का आप मस्करा लेंगे। अगर आपकी आँखें बड़ी हैं, पलकें जो हैं वो बड़ी हैं, लेकिन आप इसे घना दिखाना चाहते हैं, चाहत तो होती है, हर किसी की चाहत होती है अलग अलग डिफरेंस, तो कौन सा मस्करा सेलेक्ट करेंगे? तो आइए इस मस्करा में आपको हम बताते हैं कि आपको वॉल्यूम वाला मस्करा लेना है। जब भी आप अपने मस्क आप अपने लिए मस्करा का चुनाव करें वॉल्यूम वाला, क्योंकि आप चाहती हैं कि आपकी जो पलकें हैं वो घनी दिखें, इसके लिए आपको इसका चुनाव करना है। अब तो आई मस्करा जो है, मस्करा जो है वो आता है कई तरह का, बाज़ार में कई रंगों का, लेकिन भूरा और काला मस्करा बहुत अच्छा होता है, नेचुरल दिखता है।
अब आता है कि भाई हम मस्करा तो लगाते हैं, लेकिन हमको इतना पसीना आता है, मुझे इतना पसीना आता है कि मेरा मेकअप का लुक ख़राब हो जाता है। ज़ाहिर सी बात है, ख़राब हो जाएगा। तो आप कौन सा लेंगे मस्करा? तो आपको मस्करा लेना है वाटर प्रूफ वाला। आप बाज़ार में जाएँ और आपका ऑयली स्किन है तो आप अपने लिए वाटर प्रूफ वाला मस्करा सेलेक्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि आप जब इससे आई मेकअप करिएगा तो पसीना से ये लुक आपका ख़राब नहीं होता है, इसलिए आप इसका यूज़ करेंगे। अब बात आती है कि भाई मस्करा लगाने का तरीका। तो देखिए इमेज में जिस तरह से आपको मस्करा लगाते हुए दिखाया जा रहा है वो बिल्कुल गलत है। मस्करा लगाने का तरीका सही अगर होगा तो आपके आई मेकअप में चार चाँद लग जाएगा। आपका जब आई मेकअप अच्छा होगा तो आपका लुक भी बहुत अच्छा आएगा। तो आपको एक तो सही मेकअप में आपको मस्करा का चुनाव सही करना है और सबसे पहले ज़्यादा मस्करा नहीं लगाना है। आप इस तरह से इमेज में जो देख रहे हैं, आपको जब बॉटल खोलते हैं आप तो मस्करा का जो बरस होता है ज़्यादा है उसमें, तो आपको इसे निकाल देना है बॉटल में ही। अगर आप आँखों में अपने ग्लास लगाते हैं तो आप कैसे लगाएँगे, कब लगाएँगे आई लाई आई मस्करा? तो दोस्तों मस्करा लगाने से पहले यानी कि मेकअप से पहले ही आपको अब फेस साफ़ किया, फेस साफ़ करने के बाद आपको अपने आँखों में ग्लासेस लगा लेने हैं। लगा लेने के बाद ही आप मस्करा लगाएँ। और जब मस्करा आप लगाते हैं तो हमेशा याद रखिए कि ये नीचे से ऊपर की ओर होना चाहिए और नीचे वाला हल्का सा नीचे लोअर जो पलकें होती हैं उसे नीचे की तरफ करना है हल्के हल्के हाथों से, और इससे आपका मेकअप लुक बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो हमने आपको समझा दिया कि भाई आपने आज के हमारे इस वीडियो में सीखा कि आपकी पलकें अगर छोटी हैं तो आप उसे बड़ा कैसे दिखाएंगे, कौन से मस्करा में, बड़े हैं तो उसे घना कैसे दिखाएंगे। तो ये सारी चीज़ें हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारी वीडियो को शेयर कीजिए, नए हो हमारे चैनल पर बेल आइकन बटन दबाकर सब्सक्राइब।